राष्ट्रपति पुतिन का बहुत बड़ा बयान।
दोस्तों, पुतिन ने धमकी दे दी और पुतिन ने यह बोला है साफ शब्दों में कि यूरोप में आग लगा दूंगा मैं। पुतिन का पारा हो गया हाई और इसके लिए उन्होंने सिर्फ यूक्रेन को दोषी नहीं ठहराया दोस्तों, सिर्फ यूक्रेन को नहीं, वो कह रहे हैं पूरा Europe.
और साथ ही पीएम मोदी के यूक्रेन दौरे के बाद पुतिन का ये बहुत बड़ा बयान यहां पर सामने आया।
यूक्रेन के साथ शांति वार्ता को पुतिन तैयार हैं। शांति वार्ता में भारत मध्यस्थता कर सकता है, ये पुतिन की ओर से कहा गया।
पीस होना है यूक्रेन और रशिया के बीच में तो ये करेंगे चाइना, भारत और ब्राजील।
What uh, country could be a mediator if the further negotiations occur? India. I maintain continuous, I'm in contact with uh, my partner.
वहां पर प्रेसिडेंट पुतिन ने 44 मिनट की तवील तरीन तकरीर की है। फिर उन्होंने कहा कि यूक्रेन के साथ हमारे मामलात ये जो तय हो सकते हैं उसमें इंडिया भी कर सकता है।
पुतिन से बड़ा खिलाड़ी I don't think दुनिया में कोई है। एक पुतिन, एक शी जिनपिंग। उसको पता है कि चाइना उसके साथ खड़ा है, उसको पता है ब्राजील उसके साथ खड़ा है, और उसको यह भी पता है कि भारत अगर उसके साथ खड़ा है, नहीं खड़ा, लेकिन भारत कम से कम रूस के खिलाफ नहीं जाएगा, क्योंकि पुरानी दोस्ती, पुरानी यारियां, पुराना सपोर्ट है, आज से नहीं 40, 50, 60, 70 साल पहले।
बहुत बड़ी खबर, रूस भारत ही मध्यस्थता यहां पर करवा सकता है, यह भी कहा गया।
तो हो सकता है कि अगले चंद दिन के अंदर आप कोई बड़ी डेवलपमेंट होते देखें और आपको पता ये चले कि रशिया एंड यूक्रेन किसी एक फार्मूला पर तैयार हो गए हैं।
दोस्तों, पुतिन ने धमकी दे दी और पुतिन ने यह बोला है साफ शब्दों में कि यूरोप में आग लगा दूंगा मैं। इतनी बड़ी बात पुतिन ने क्यों कही? कुर्स्क का एरिया है, इसके बारे में हम आपको इसी प्लेटफॉर्म में पहले भी बता चुके हैं कि वहां पे 1200 से लेकर 1500 स्क्वायर किलोमीटर्स पे यूक्रेन ने कब्जा कर लिया और यह है रूस की जमीन। अच्छा, ये लड़ाई तो इनकी चल रही है 2 साल से, वो इनकी इलाके पर कब्जा कर लेते हैं, उनके इलाके पर कब्जा कर लेते हैं, ये सब। लेकिन यूक्रेन ने जो अब करा है, पुतिन का पारा हो गया हाई। यूक्रेन ने ड्रोन का इस्तेमाल करके न्यूक्लियर प्लांट्स पे अटैक करने की कोशिश करी है। अब दोस्तों, ड्रोन एक टेक्नोलॉजी है और न्यूक्लियर प्लांट्स एक दूसरी टेक्नोलॉजी है। ये लोग ड्रोन का इस्तेमाल करके न्यूक्लियर प्लांट्स को ठोकने की कोशिश कर रहे हैं। और पुतिन ने यह बोला है कि साहब, अगर तुम हमारे ऊपर हमला करोगे पूरे यूरोप में आग लगा दूंगा मैं। बात यह हुई है कि ज़ेपोरिजिया प्लांट जो यूरोप का सबसे लार्जेस्ट न्यूक्लियर फैसिलिटी है, ये रशियन ट्रूप्स ने 2022 में कैप्चर कर लिया था। ठीक है जी, 2022 में कैप्चर हो गया था।
अब अटैक्स ऑन ज़ेपोरिजिया और कुर्स्क न्यूक्लियर पावर प्लांट, यह अटेम्प्ट करा है। अटेम्प्ट सक्सेसफुल नहीं हुआ, यूक्रेन का जो हमला था वो सक्सेस नहीं हुआ दोस्तों, लेकिन अटेम्प्ट तो करा था इन्होंने। और जब बंदा एक बार सक्सेसफुल नहीं होता है वो बार बार कोशिश करता है। और यही पुतिन ने बोला है कि बॉस सुनो, ये टेररिस्ट एक्टिविटी है। पुतिन ने यह बोला है कि अगर हमारे न्यूक्लियर एसेट्स पे या हमारे न्यूक्लियर प्रोग्राम पे तुमने हमला करा फिर देखना। और इसके लिए उन्होंने सिर्फ यूक्रेन को दोषी नहीं ठहराया दोस्तों, सिर्फ यूक्रेन को नहीं, वो कह रहे हैं पूरा Europe, तुम ही लोग हो जो ज़ेलेंस्की की जेब में पैसे डाल रहे हो, तुम ही लोग हो जो इसके हाथ में हथियार पकड़ा रहे हो, और तुम ही लोग हो जो इसको कह रहे हो कि लड़, तुम ही लोग हो जो इसको कह रहे हो कि जाओ अटैक करो, पुतिन के न्यूक्लियर प्लांट पर अटैक करो, बेटा करके देखो एक बार, पूरे Europe को फूंक दूंगा। यह पुतिन की डायरेक्ट मुंह पे धमकी है दोस्तों। यहां पे जहां पे व्लादिमीर पुतिन आ, बात कर रहा है धमकी के अंदाज में, चाहे वो ज़ेलेंस्की के खिलाफ हो यानी कि यूक्रेन के खिलाफ हो, पूरे Europe के खिलाफ हो, वहां पे पुतिन ने एक बहुत जिसको कहते हैं शातिराना चाल चली है दोस्तों, बिल्कुल शतरंज की चाल चली, और इसने तारीफ करी है कमला हैरिस की। आपको पता है, आपको यह बात पता है कि सिर्फ दो ही लोग हैं, दो में से एक इस नवंबर में घोषित हो जाएगा राष्ट्रपति अमेरिका का, या तो डोनाल्ड ट्रंप जीतेगा या कमला हैरिस जीतेगी, दोनों में से दोनों में से सिर्फ एक जीतना है। इसने क्या करा है, यह डोनाल्ड ट्रंप का नजदीकी है, डोनाल्ड ट्रंप और व्लादिमीर पुतिन की दोस्ती है दोस्तों। अब इसने क्या गेम, मैं अक्सर इंफॉर्मेशन वॉरफेयर और हाइब्रिड वॉरफेयर की आपके साथ बातें करता हूं, यह पुतिन ने करके दिखा दिया भाई। पुतिन ने यह बोला है कि जो कमला हैरिस है ना, she is very good, उसकी जो लाफ है यानी कि उसकी हंसी है कंटेजियस है, यानी कि आप उसको देखेंगे हंसते हुए तो आपको भी अच्छा लगेगा, आप भी मुस्कुराएंगे, आप भी हंसेंगे। ये तारीफें कर रहा है कमला हैरिस की, और भी इसने कई सारी चीजें। ये क्यों कर रहा है पुतिन? अब लोग बोल रहे हैं साहब पुतिन जो है वो कमला हैरिस को सपोर्ट कर रहा है। No, not at all. Putin जो है डोनाल्ड ट्रंप को सपोर्ट कर रहा है, क्योंकि पुतिन को यह पता है कि पुतिन और रशिया इस वक्त वेस्ट में, सारी पश्चिमी दुनिया में, आप Europe देख लो, आप कनाडा देख लो, आप यूएस देख लो, पूरी पश्चिमी दुनिया में पुतिन एक विलेन बन चुका है। और पुतिन को यह बात पता है, ही नोज कि मुझे एक राक्षस के तौर पे देखते हैं कि इस देश को गया, उसको खा लिया, यूक्रेन में घुसा, इतने हजार बंदे मार दिए। ये लोग देखते हैं पुतिन को एक एनिमी के तौर पे, एक दुश्मन के तौर पे। और यहां पे दुश्मन अगर किसी की तारीफ करे तो इसका मतलब वो दुश्मन के साथ मिला हुआ है। गेम समझ रहे हैं दोस्तों? यानी कि वो चाहता है, पुतिन ये चाहता है कि कमला हैरिस हार जाए, इसलिए वो कमला हैरिस की दोस्ती की कसमें खा रहा है और उसकी तारीफें कर रहा है। दोस्तों इसको कहते हैं इंफॉर्मेशन वॉरफेयर। किस तरीके से सोशल मीडिया का इस्तेमाल करना है, किस तरीके से मीडिया का इस्तेमाल करना है और दुश्मन के ऊपर प्रहार करना है, अगर सीखना है तो भाई साहब इस बंदे से जाके सीखो। पुतिन से बड़ा खिलाड़ी I don't think दुनिया में कोई है। एक पुतिन, एक शी जिनपिंग।
ये इस मामले में एक्सपर्ट हैं किस तरीके से मीडिया और सोशल मीडिया का भरपूर इस्तेमाल करना है। ये देखिए साहब, अब देखिए दोस्तों, पुतिन जो है ना वो बीच बीच में पतंग उड़ा देता है ऐसे, लोगों को समझ में नहीं आता कि कौन सी पतंग पकड़ें कौन सी छोड़ दें। अब मैं आपको बताता हूं, शुरू शुरू में हमने कैसे शुरू करा था video, in the very beginning हमने बोला था, पुतिन ने बोला कि Europe में आग लगा दूंगा, Europe will burn, तो Europe को दे दी धमकी, ठीक है, कमला हैरिस को पुचकार दिया, डोनाल्ड ट्रंप को टेढ़ी आंख से देखा, राइट, जबकि मामला बिल्कुल उल्टा था। वो टेढ़ी आंख से कमला हैरिस को देख रहा था और डोनाल्ड ट्रंप को पुचकार रहा था, इसने बिल्कुल उल्टा कर दिया क्योंकि उसको पता है कि लोग कैसे रिएक्ट करेंगे, लोगों के इमोशन के साथ खेल गया पुतिन। यहां पे पुतिन यह कहता है कि साहब इंडिया, चाइना, ब्राजील, ये तीन देश हैं जो रशिया और यूक्रेन के बीच में पीस कर सकते हैं। ये गेम देखो आप, उसको पता है कि चाइना उसके साथ खड़ा है, उसको पता है ब्राजील उसके साथ खड़ा है, और उसको यह भी पता है कि भारत अगर उसके साथ खड़ा है नहीं खड़ा, लेकिन भारत कम से कम रूस के खिलाफ नहीं जाएगा क्योंकि पुरानी दोस्ती, पुरानी यारियां, पुराना सपोर्ट है, आज से नहीं 40, 50, 60, 70 साल पहले का। उसको यह बात, वो बात से भली भांति परिचित है। तो उसका यह गेम है कि अब क्योंकि वो पुतिन है और क्योंकि वो रशिया का राष्ट्रपति है, उसने ऐसी चीजें बोल दी सबके सामने कि अब यह मीडिया के एक बयानिया, मीडिया के एक नैरेटिव में शामिल हो गया। कल तक कोई नहीं कह रहा था कि ब्राजील, इंडिया और चाइना मिलकर शांति करेंगे, कल कोई नहीं कह रहा था। यह अचानक एक और फैक्टर इसने बीच में डाल दिया। समझ रहे हैं मेरी बात? एक नया फैक्टर अलग से बोल दिया होगा कि चाइना पीस कर देगा, अलग से बोल दिया होगा भारत पीस कर देगा, अलग से बोल दिया होगा कि ब्राजील पीस कर देगा, लेकिन इसने तीनों देशों को एक साथ मिला के यह बोल दिया कि अगर पीस होना है यूक्रेन और रशिया के बीच में तो यह करेंगे चाइना, भारत और ब्राजील। और ये तीनों कंट्रीज प्रो वेस्ट नहीं है। इंडिया न्यूट्रल है, ब्राजील का झुकाव रूस की ओर है, और चीन तो बिल्कुल रूस को गोद में बैठा के बैठा हुआ है। आज आप पीस करोगे, चार साल के बाद फिर ये ठोक देगा यूक्रेन को। ये कह रहा है तब की तब देखी जाएगी, लंबा गेम सोचो। अब बात यह है कि जब आप ब्राजील, चाइना और भारत को गेम में डाल देते हैं, ऑफिशियली गेम में डाल देते हैं कि रूस कहता है, इसका मतलब रूस ये कह रहा है कि यार देखो सुनो, अगली बार कोई भी पीस डील होगी, हम ये चाहते हैं कि ये तीनों टेबल पर बैठे हैं। अब आप समझ गए modi ji क्यों गए थे वहां पे पुतिन से मिलने, जब गले मिले थे पुतिन से।